नमस्कार डीवी नियूस में आपका स्वागत है राजस्थान में आगामी विधान सबच्चना में कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच सीधा मुकाबला है सत्ता रूड कॉंग्रेस लगाता दूसरी जीत का दावा कर रही है तो बीजेपी राजी में वापसी को लेकर आश्वास्त है बीजेपी सत्ता में फिर से आने के लिए कड़ मुद्दों को उठा रही है एसी में एक है पेपर लीक मुद्दा यह ऐसा विशे है जो पूरे प्रदीश में चर्चा का विशे बना हुआ है बाती जनता पार्टी भी इसके महत्व को समझते हुए इसे भुनाने में लग गई है इसके नेता, अपने जनसभाओं और रेलियों में लगातार लोगों के सामने इसे उठाते हुए अशोक गहलो सरकार को घेर रही है जिस तरह भाती जनता पार्टी इस मुद्दे पर सरकार को घेर रही है उससे लग रहा है कि इससे कॉंगर्स को नुकसान पहुँच सकता है आया आपको बताते है कि कैसे पेपर लीक मुद्दा गहलो सरकार पर भारी पढ़ सकता है पिष्टा दिनों प्रवता निर्देई शाले ने राजस्तान कॉंगर्स प्रमुक गोविंद से हैं डोटा सरक सहित बब्बिन ने कॉंगर्स नेताओं की यहां छापे मारी शुरू की कॉंगर्स ने एडी की कारवाई पर सवाल उठाते हुए कहा कि हम इन घोटालों की निंदा करते हैं लेकिन एडी की कारवाई राजनीती से प्रेरित है सचिन पालेट ने ED की कारवाही की टाइमिंग पर सवाल उठाते हुए कहा कि पेपर लीग अस्वी कार है और कोई भी युवाओं के भविश्ची के सांथ खिलबार नहीं कर सकता पर ED पिशले पांस साथ से निस्क्रियर रही है लेकिन चनाव के वक्त अचानक छापे मारी शुरू हो गई है और जाहिर है कि इस तरह की कारवाही से कॉंग्रेट की छबी को नुक्सान पहुंच सकता है वहीं बीजेपीर और नीतिक रूप से कॉंग्रेट की कारियकाल के दौरान पेपर ली की घटनाव को चुनावी जीत के संभावित रास्ते के रूप में देख रही है बीजेपी नेतर राज्यवर्दन राठ ठोर कहते हैं अगर हम दोबारा चुने गए तो जिम्मेदार लोगों के खिलाफ निर्नायक कारिवाही करेंगे मैं पार्टी हर रेली में समुद्दे को उठाते हुए कॉंग्रेस और अशोग गैलो तो सरकार को जम कर घेर रही है